नमस्कार, नेशन वन के प्राइम टाइम बॉलेटिन में आपका स्वागत है मैं हुलीली और रुख करते हैं खबरों का उत्रखन के देरादूर इस्सेत लक्षमन विद्याले में चात्र चात्राओं का सम्बान समारो आयो जित किया गया जिसमें बतावर मुख्य अतिती शिक्षा मंत्री अर्विंद पान्डी ने शिरकत की और साल 2018 में हाई स्कूल और इंटर्मेडियेट में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले चात्रों को सम्मानित किया गया इस मौके पर शिक्षा मंत्री ने सभी चात्र चात्राओं के उज्वल भविश्य की कामना की साथ ही उन्होंने कहा कि जो बच्चे स्टेक लेवल पर नहीं आपाते हैं उन्हें जिलास्तर पर सम्मानित किया जा रहा है और ये कारिक्रम प्रदेश के सभी जिलों में किया जा रहा है जो इस्टेक लेवल पर नहीं आपाते हैं उन्हों बच्चों को हमने डिस्टिक लेवल पर सम्मानित किया गया बढ़ते अगली खबर के और जारखन के गिरिहीर में ग्राम स्वराज अभियान का आयोजन किया गया जिसमें सांसद रविंद्र कुमार पांडे ने कहा कि चुनाओ का टिकट कोई बस का टिकट नहीं है जिसको काट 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 कर बांटा जाए वहीं उन्होंने नेताओं को नसीहा देते हुए कहा कि वे अपनी नेतागिरी चमकाना बंद करें जो लोग पिछले दिनों से अगबार और एलेक्ट्रोनिक मीडिया के माध्यम से प्रचार कर रहे हैं वो टेंशन ना लें क्योंकि 2024 तक गिरी ही लोकसभा में कोई वेकेंसी नहीं है बीजेपी ही आगामी लोकसभाक्षेत्र के चुनाओं में अपने कार्यकरताओं और जनाता के बल पर चुनाओं जीतेगी जो लोग अपना नेतागिरी चमकार हैं उनकों में एक चीज कह दे रहे हैं कि 2022 तक चोबिस तक कोई वेकेंसी नहीं है अनिसरी टेंसन मतले में और भारतिय जनता पार्टी यहां से चुनाओं जीतेगी कार्यकरताओं के बल पर जीतेगी कार्यकरम के बल पर जीतेगी और हमारे जो नेता हैं उनके बल पर चुनाओं गिरी हीट से देनेश कुमार की रिपोर्ट और यहां पर वक्तिक छोड़ी से ब्रेक का रुकेंगे आपर ब्रेक के लिए खबरों का सिलसला यूँ ही जाली रहेगा हाँ मैं मांगलिक हूँ और मैं 30 साल की होने जा रहे थी Then I found मांगलिक्स.com शादी होगे मांगलिक लड़के लड़कियों की एक अकेली जैन्वन वेबसाइट इसमें है एक लाग से जादा मांगलिक प्रोफाइज और रेजिस्टर करना फ्री होर एकदम आसान अब अपना मांगलिक लाइफ पार्टनर सर्च करें, मैच करें और मांगलिक्स.com पर पाएँ अपना मन पसंद जीवन साथी ब्रेक के बाद एक बड़ फिर आपका स्वागत है, रुप करते हैं अगले खबर का बागपज जेल में बन कोख्यात अपराधी मुन्ना बजरंगी की हत्या के बाद उत्राखन की जेलों में भी ग्रह विभाग ने हाई अलर्ट जारी कर दिया है उत्राखन में रुड़की हरिद्वार तेरहदून समेथ हल्दवानी और बागेश्वर जेल में जेल प्रशासन और खुफिया एजिंसियों ने चौकसी बढ़ादी है मामले में ग्रह विभाग ने हाई लेवल मीटिंग के बाद संभावित जेलों पर निग्रानी बढ़ाने के निर्देश जारी कर दिये हैं आईजे जेल पीवी के प्रसाद ने सभी जिलाकारागारों में बंदियों के बैरकों की सगन चेकिंग के निर्देश दिये हैं इनकी अलग से मुलकात होगी और इनका मुलकात सा पुरा मुलकात को वीडियो रिकार्डिंग हो रही है और सम्मधित लाईयू की माध्यम से इनकी मुलकात व्यवस्ता कराय जा रहत है देहरदून से अमित्र तूडी की रिपॉर्ट उत्रप्रदेश के हापूर में गौकशी का मामला सामने आने से पुलिस विभाग में हड़कम मच गया पुलिस ने गौकशी करते हुए एक होम कार्ट समेट 5 आरोपियों को गरफतार किया है जिनके पास से हतियार और कई मृत और जिन्दा गाएं बरामत की गई है वही 10 आरोपी मौके से फरार होने में कामियाब रहे जिनकी तलाश पुलिस ने शुरू करती है हापुर से राजन त्यागे की रिपोर्ट और प्राइम ट्राइम पुलिटिन में इस वक्त के लिए मेरे साथ इतना ही देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहे नेशन वन के साथ मुझे नहीं जाज़त नमस्कार